नमस्कार, आप देख रहे हैं Himanshi News में आपके साथ मिथुन कुमार शर्मा। अभी हम मुजफ्फरपुर जिला के बेझा पंचायत के बेझा फार्म पर आए हुए हैं, जो कि आपको कुछ अद्भुत चीज़ बताने के लिए आज हम एक छोटा सा प्रयास किए हैं। या प्रयास के माध्यम से आपको पता चलेगा कि पहले के जो किसान थे वाकई में उनको किसान कहा जाता था और सिर्फ और सिर्फ गौ पाल के, गाय पाल के वो अपने घर परिवार, कृषि वगैरह सारा चीज़ को हैंडल खुद से कर लेते थे। पहले के ज़माने में आप सुनते हुए तरह तरह की बीमारी नहीं रहती थी। अभी कैंसर हो गया तो टीबी हो गया तो डायबिटीज हो गया, निम्न प्रकार की बीमारियां अभी आ चुकी है। लेकिन वो सभी बीमारी को मात्र और मात्र एक चीज़ अभी के समय में साफ कर सकता है और कुछ नहीं, वह है देसी गाय। अब बताइए, देसी गाय, आप सोचते हुए कि देसी गाय से अगर हम देसी गाय पाल लेते हैं तो भाई बीमारी काहे नहीं होगा, कृषि में खाद की जरूरत काहे नहीं पड़ेगा। तो इसलिए तो आपको हम बोल रहे हैं कि वीडियो में बने रहिए। अब वीडियो में बनने के बाद आपको सारा जानकारी धीरे धीरे करके हम बता देंगे। ये तो इतना बड़ा गाय देख रहे हैं, देसी गाय है। ये देसी गाय है जो कि अभी के समय में मिलना, बिहार में मिलना बड़ी ही मुश्किल है। और यह देसी गाय के हर चीज़ का उपयोग होता है। यह देसी गाय सिर्फ इसीलिए लोग नहीं पालते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इसका दूध का उपयोग हम लोग करेंगे, इसका दूध हम बेचेंगे, लेकिन इसलिए पालते हैं कि इसका गोबर का भी काम है, इसका मूत्र का भी काम है, और ये जो श्वास लेते हैं, श्वास छोड़ते हैं, उसका भी काम हमारे मनुष्य के लिए होता है। अब कैसे, तो हमारे साथ एक लोग हैं, इनसे बात करेंगे। एक और जानकारी इनके माध्यम से हमको महत्वपूर्ण मिला है, वो जब जानिएगा तो आप सोचिए कि सही में हिंदू धर्म और सनातन धर्म का लहर अभी चल रहा है राम मंदिर के लिए। लेकिन आपको पता है कि पहले के महिला और अब भी कुछ महिला कोई भी हिंदू धर्म के घर में किसी भी पर्व का त्यौहार जैसे ही नज़दीक आ जाता है तो उससे एक दिन पूर्व क्या होता है, पूरे आंगन और पूरे दरवाजे गोबर से नीपा जाता है। वो क्यों नीपा जाता है? काहे कि गोबर में यमुना का वास होता है और यमुना का वास होने के कारण अभी देखते हुए अकाल मृत्यु सबसे ज़्यादा हो रहा है। अकाल मृत्यु इसलिए हो रहा है, कहा जाता है कि प्रकृति को मानना चाहिए। जो लोग नहीं मान रहे उनके लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन जो भी लोग मान रहे हैं अकाल मृत्यु होने का सबसे बड़ा कारण है, वो भी कारण है ये देसी गाय को नहीं पालना। इनके गाय शुद्ध गोबर के, शुद्ध गोबर से अगर आप आंगन दरवाजे को नीपते हैं तो उसमें गोबर में क्या होता है कि यमुना का वास होता है। और जब यमराज जो ऊपर से आते हैं ना किसी मनुष्य के आत्मा को लाने के लिए, तो जब देखते हैं उनका गुस्सा जितना रहता है वो गोबर से नीपा हुआ आंगन और उनके दरवाजा को देखते हुए उनका गुस्सा ठंड ठंडा हो जाता है। काहे काहे कि गोबर में यमुना का वास है और यमुना और यमराज के बीच कहीं ना कहीं एक अच्छा संबंध है। कुछ इनसे जानते हैं कि गोबर गाय पालने से देसी, आप लोग हर ये अभी लोग अभियान जो खोले हैं कि देसी गाय पालने से क्या क्या फायदा हो सकता है अभी के समय में।
जी अभियान नहीं ये एक तरह का प्रयास है क्योंकि ये पहले से स्थापित गाय है देसी गाय हमारे सनातन धर्म और हिंदू धर्म शुरू से ही रही है हमारे घर आंगन में ही रही है और शुरू से इसका जितने भी प्रोडक्ट है वो यूज उपयोग में लाए गए। चूँकि कुछ कारणों की वजह से इसको उपेक्षित कर दिया गया, घर से निकाल दिया गया, लेकिन अब लोग समझ रहे हैं इसके बारे में और लोग फिर से स्थापित हो रही है।
अच्छा, कई सारे लोगों का सवाल रहता है कि देसी गाय बड़ा कम दूध देती है, ये बात सही है क्या?
बिल्कुल नहीं, ये गलत धारणा है। यही तो लोगों के बीच में भ्रांति फैलाया गया कि देसी गाय कम दूध देती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप आप अगर देखेंगे यहाँ पे तो 20-20 लीटर की 28 लीटर तक की गाय है। और आज ब्राज़ील में जो हमारी देसी गाय, जो गिर को लोग अपना गिरलैंडो बता रहे हैं, वो यहीं से लेके गए हैं और उसको मानते हैं और वहाँ पे से साठ लीटर प्लस की गाय है जो पर डे की है। चूँकि हमारे यहाँ संवर्धन पे काम नहीं हुआ, चूँकि अंग्रेज़ों ने उस तरह से हम लोग को मोटिवेट किया, अपनी अच्छी अच्छी चीज़ों को जिस तरह से कोहिनूर को लेके चले गए, उसी तरह हमारी गाय को भी लेके चले गए। हाँ, तो उस तरह से संवर्धन पे काम नहीं हुआ। चूँकि अब संवर्धन पे काम हो रहा है तो आज हमारे पास देखेंगे कि 20 लीटर तक की भी गाय है।
बीस लीटर तक की गाय है। चलिए इनसे जो भी जानकारी ली है, लेकिन अब हम आपको कुछ बताना चाहते हैं। बताना क्या चाहते हैं कि मान लीजिए दूध के अलावा आपको क्या-क्या फ़ायदा होगा, मतलब कहाँ से फिर पैसे भी आएंगे। भाई गाय पालेंगे तो उसको खिलाने के लिए भूसा खरीदना पड़ेगा, अच्छे अच्छे सामग्री खरीदना पड़ेगा, काहे कि शुद्ध गोबर और शुद्ध दूध जब पाइएगा तो उसी प्रकार के उसको भोजन भी कराना होगा। बेचारी महिला सबको रोजगार भी मिल गया। देखिए पहला बात तो यहाँ पे ये नहीं, जरूरी नहीं है कि राम मंदिर जब बन रहा है तो उसी के लिए दीपक दीप बनाया जा रहा है। ये शुद्ध गोबर के, शुद्ध वही देसी गाय के शुद्ध गोबर से ये दीप बन रहा है। और जब यह मार्केट में खरीदने जाइएगा इस टाइप का दीपक रहता है, वो मिट्टी का तो आपको 10 से 15 रुपया में देने का ब-, बताया जाता होगा, लेकिन ये शुद्ध है और शुद्ध गाय के गोबर से बना हुआ है। रंग बिरंग के ये दीपक बनाई जा रही है, देख सकते हैं यहाँ पे वही देसी गाय के। और दूसरी बात देखिए, और दूसरी बात देखिए, ये जो, जो सबसे पहले और सबसे ज़्यादा पूजे जाते हैं गणेश जी, या गणेश जी का मूर्ति है और मूर्ति भी वही शुद्ध गोबर के से बना हुआ है, वही देसी गाय के शुद्ध गोबर से ये बना हुआ है। जरा दूसरी बात बता देते हैं कि इसे शमशान घाट पहले के लोग, जैसे अभी से लगभग 30 साल 40 साल 50 साल पहले लोग शमशान घाट पर जाते थे तो इस टाइप का मिलता था। देखिए ये गोबर का ईंटा नहीं बल्कि गो ये दाह संस्कार जो आदमी को जो मर जाते हैं उसको जलाने के लिए इसको यूज किया जाता है। इतना अच्छा है, हवन के लिए इसको यूज किया जाता है। वो सिर्फ और सिर्फ देसी गाय। हम आपको यही बताना चाहेंगे कि माहौल बदलिए, देश तो बदलिए रहा है, लेकिन आप लोग अपने अंदर से जज्बा बदलिए, माहौल बदलिए। जो गाय अपने दरवाजे पर आप पाल रहे हैं, देसी गाय पालिए, दूध अगर कम देगा तो फिर बोलिएगा। और दूसरी बात ये भी रहता है कि जब देसी गाय जो होता है लथार मारती है तो होता है जिस प्रकार उसका भी एक पहलू है। चलिए ज़्यादा वीडियो को हम लंबा नहीं करेंगे। देसी गाय पालने से ये सब सुविधा है। स्क्रीन पर वीडियो चल रहा है, देखिए तरह तरह के फसल लगाए गए हैं, इसमें खाद खरीदने का जरूरत नहीं है। ये यही देसी गाय के कारण इतना जो देख रहे हैं आप, फसल जो उपजाया गया है, पेड़ पौधे और मछली पालन भी देख रहे हैं, पोखरी भी बनाया गया है। उसके बाद देखिए बैर का कितना अच्छा है, ये बैर अभी कच्चा है, अभी हम जस्ट हमने भी खा के देखा, इतना अच्छा इसका ये स्वाद था, कच्चा में ही इतना सुंदर लग रहा है जो स्क्रीन पर डायरेक्ट आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद देखिए कि यहाँ पे तरह तरह के सब्जी लगाए गए हैं, सब्जी का पेड़ है, इसमें भी किसी भी प्रकार का खाद नहीं है।
तो दूसरी बात फिर से हम आपको बता दें कि जब खाद नहीं खाइएगा, नशीली पदार्थ नहीं खाइएगा, तो आपका जीवन वही होगा जो पहले के लोग सौ साल बाद मरते थे, अभी के लोग पचास साल में मर जाते हैं, चालीस साल में मर जाते हैं, तरह तरह की बीमारियां हो जाती है, वो नहीं होगा। तो आप लोग भी जागरूक होइए, देसी गाय को पालिए और देसी गाय को पालने में किस प्रकार से पाला जाए, किस प्रकार से उसका उपयोग किया जाए, उसके बारे में बहुत ही अच्छा गाइड करने के लिए, सुझाव लेने के लिए आप बेझा एफपीओ के सदस्य से डायरेक्ट जुड़िए। स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, वो नंबर पर कॉल कीजिए। पूर्ण जानकारी आपको लेना है तो डायरेक्ट यहाँ पे आइए। बेझा में गने मुजफ्फरपुर जिला के सकरा प्रखंड के गन्नीपुर बेझा पंचायत के बेझा फार्म यहाँ पे नाम है और बेझा एफपीओ पे आइए। हर प्रकार के लोग हेल्प करने के लिए यहाँ पे तैयार है। आज यही चीज, यही सब कारण से हम लोग को भी यहाँ पे बुलाया गया, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर किया गया मीडिया के सामने। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद।